नमस्कार मित्रों, आप सभी का एक बार फिर से Study Mentor पर स्वागत है। ये डीएसएसबी की जो पिछला एग्ज़ाम हुआ था 2014 में, उसका पेपर है जो कि 28/12/2014 को हुआ था। मैंने इसके क्वेश्चंस को जो है अपने एक मित्र से प्राप्त किया और मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए इसे उपलब्ध करा दूं इंटरनेट पे, यूट्यूब पे। और इसका जो है मार्केट में काफ़ी सारे डुप्लीकेट क्वेश्चन भी मिल रहे होते हैं। जैसे कि कोई भी पब्लिकेशन की आप किताब लेते हैं तो सामान्यतः यह देखा जाता है कि वो किसी और एग्ज़ाम के क्वेश्चन पेपर को भी डीएसएसबी के नाम से छाप देते हैं। तो मैंने इसी उद्देश्य से इस चीज़ को डाला है ताकि आप ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर को देखें और उसके जो क्वेश्चंस के स्टैंडर्ड्स हैं उसको समझें। और इससे पहले जो है मैंने सिलेबस से संबंधित तीन वीडियो बनाए हैं जो कि डीएसएसबी के तीनों एग्ज़ाम, जो टीचर्स के तीन पोस्ट हैं, पीजीटी हो, टीजीटी और पीआरटी, इन तीनों के लिए तीन अलग-अलग वीडियो बनाए हैं जिसमें कि आपको क्वेश्चन पेपर के बारे में कि कैसा क्वेश्चन पेपर आएगा या सिलेबस क्या है या कौन-कौन सी किताबें हमें प्रीफर्ड करनी चाहिए, इन सब एस्पेक्ट्स पे हमने बात की है। तो आप उस वीडियो को देखें और वहाँ से किताबों की सूची, जो बुक्स की लिस्ट है, उसे आप देख सकते हैं और वो काफ़ी फ़ायदेमंद होगा आपके लिए। एक अच्छी सूची जो है तैयार की गई थी वो। तो अगर हम इस एग्ज़ाम की बात करें तो ये दो घंटे का एग्ज़ाम है, टू आवर्स, और 200 नंबर के क्वेश्चन पेपर आएंगे और 200 क्वेश्चन पेपर भी आएंगे। तो काफ़ी टिपिकल होता है कि आप दो घंटे में 200 क्वेश्चन को टैकल कर पाएँ। और जबकि आगे हम देखेंगे कि इसमें रीजनिंग के क्वेश्चंस के स्टैंडर्ड अच्छे हैं। शुरू के पाँच पाँच से दस क्वेश्चन आसान है, लेकिन जो लास्ट के आठ दस क्वेश्चन हैं वो काफ़ी अच्छे स्टैंडर्ड के हैं और काफ़ी लेंदी भी हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कहूँगा कि मेरा सीटेट का एक ग्रुप है जो डीएसएसबी के लिए भी, केवीएस के लिए, हर चीज़ के लिए काफ़ी यूज़फुल है, CTET mentor, CTET mentor group. अगर आप फेसबुक पे सर्च मारेंगे CTET mentor ग्रुप, पेज भी है, एक किसी ने बनाया है, पर वो मेरा ऑफिशियल पेज नहीं है, वो किसी ने फर्जी जो है मेरे ग्रुप के नाम से बना दिया है। तो आप उसे नहीं, पेज को लाइक नहीं करना है, ग्रुप को ज्वाइन करना है। CTET mentor ग्रुप आप सर्च मारेंगे तो फेसबुक पे मिल जाएगा, जिसमें लगभग अट्ठासी सौ के आसपास आपको मेंबर्स हैं। और ये डीएसएसबी से रिलेटेड, आप केवीएस से रिलेटेड, एनवीएस से रिलेटेड, हर एग्जाम्स के लिए जो टीचिंग्स के जॉब हैं उससे रिलेटेड जो है इसमें पोस्ट डाली जाती है और काफ़ी अच्छे नोट्स भी आपको करंट अफेयर्स इंग्लिश पे या सोशल साइंस पे या साइंस पे, हर एस्पेक्ट्स पे आपको काफ़ी सारे नोट्स भी अवेलेबल कराए जाते हैं। तो आप इस ग्रुप को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में ज्वाइन करें और अपने मित्रों को भी ज्वाइन करने को कहें। काफ़ी अच्छी ग्रुप है और आप काफ़ी फ़ायदा फ़ायदा होगा आपको वहाँ आने से। मैं कहूँगा कि आप ज़रूर ज्वाइन करें। अब हम आते हैं कि जो क्वेश्चन पेपर है, जो ये इसका पैटर्न क्या है, हम इस पे बात करते हैं। इसमें टो, टोटल 200 क्वेश्चन पेपर हैं, जिसमें से इस वीडियो में हम 100 क्वेश्चन पे ही बात करने वाले हैं, जो शुरू के 100 हैं, जो जनरल अवेयरनेस से लेकर और रीजनिंग, भाषा और मैथमेटिक्स, इन सारे एस्पेक्ट्स को लेकर जो 100 क्वेश्चन होंगे, जो कि कंपलसरी पेपर होता है सभी के लिए, हम केवल उसी पे बात करने वाले हैं, क्योंकि 200 क्वेश्चंस को पढ़ पाना काफ़ी लेंदी है और दो दो से तीन घंटे लग जाएंगे उसे, दो घंटे लग जाएंगे लगभग पढ़ना और हर ऑप्शन को बताना और इतनी एक्सप्लेन करना, बोलने में तो समय लगेगा ही उसे, वही चीज़ है। तो इसलिए जो है इसे पंद्रह से बीस मिनट में हमें समेटना है, बीस मिनट मैक्सिमम, बीस के अराउंड में। तो इसलिए जो है इसमें हम सौ क्वेश्चंस को करेंगे। और उसके इसमें एक चीज़ है कि जब आगे आप वीडियो को देखेंगे तो क्वेश्चन के साथ आंसर टिक किया हुआ है, वो राइट आंसर है जो डीएसएसबी के द्वारा जारी की गई है, तो वो राइट आंसर है, इसलिए आपको डाउट नहीं रखना है कि आंसर सही है नहीं है, वो सही है जो डीएसएसबी के द्वारा दिए गए हैं वही आंसर है। तो आपको इसलिए उसमें टिक कर दिया गया ताकि आपको फ़ायदा हो और आपका समय भी बचे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। बताई गई है, ये इंग्लिश मीडियम का क्वेश्चन है, मैं हिंदी मीडियम वाले क्वेश्चन को पढ़ दूंगा। यहाँ देखिए, पहला क्वेश्चन है, श्रीलंका द्वीप को पहले क्या कहा जाता था? तो उसे सिलोन के नाम से जाना जाता था, वही चीज़ है। स्वर्ण मंदिर अमृतसर भारत का सबसे बड़ा गुरुद्वारा है। देखिए क्वेश्चन में जो टिक मारे गए हैं वो ऑफिशियल Answer key से हैं, और वो सारे आंसर जो बड़े टिक मारे गए हैं वो सारे ऑफिशियल आंसर से हैं और वो सही आंसर हैं, आप उसे देख लें। तीसरा क्वेश्चन है, भारी जल कर प्रकल्प अर्थात तलचर में जो उर्वरक संयंत्र लगाया गया है पारादीप के पास, यह एक राज्य के प्रसिद्ध उद्योग धंधों के रूप में है। तो पारादीप पूछा है या तलचर कहाँ पे है, तो ये उड़ीसा में, ये उस समय का करंट अफेयर था, तो इसलिए जो है इसे आप करंट अफेयर का क्वेश्चन मानकर इसे तैयार करें। करंट अफेयर हाल फिलहाल में जो भी सरकार के द्वारा इस तरह के औद्योगिक संस्थान या जो भी इंडस्ट्रियल केंद्र स्थापित किए जा रहे हैं उन्हें आप एक बार देख लें। चौथा क्वेश्चन है, हामिद करजई अफगानिस्तान के अध्यक्ष चुना गया था। हामिद करजई पूर्व में अफगानिस्तान के रा, राष्ट्रपति रहे हैं तो वो 2002 में चुने गए थे। अभी अभी अशरफ गनी अशरफ गनी अफगानिस्तान के राष्ट्रपति हैं, अभी के हैं अशरफ गनी, ठीक है। और हामिद करजई पुराने थे, तो उस समय के अनुसार ये क्वेश्चन पूछा गया है। फिर पूछा इन्होंने डूरंड कप का संबंध, तो ये फुटबॉल से संबंधित एक खेल है। तो खेल से संबंधित जितने भी कप कप होते हैं, ट्रॉफी होते हैं, उनको एक बार देख ले। मैंने उसमें जो है जो किताबों की लिस्ट जो बताई है आपको, उसमें मैंने लूसेंट का जिक्र किया है। लूसेंट को आप ज़रूर कर लें, लूसेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट किताब है। जो इस तरह के फैक्चुअल एग्जाम होते हैं तो उनके लिए वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर चीज़ है। और ये सब जैसे खेल से कप्स जो संबंधित है, ये आपको लूसेंट में ही मिलेगा, एनसीईआरटी में ये सब चीज़ें नहीं होती हैं। और मैं जो खेल से संबंधित है या जो चीज़ें हैं उस पर मैं लूसेंट का ऑडियो डाल दूंगा अपने ही यूट्यूब चैनल पे, उसे भी आप सुन के भी जो है याद कर सकते हैं। या कहीं ट्रैवल कर रहे हैं तो आप लूसेंट की ऑडियो जो है, कुछ ऑडियो मैंने डाला है लेकिन उसका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलने के कारण मैं आगे का ऑडियो नहीं डाला। लेकिन मैं विविध का जो है मिसलेनियस टॉपिक्स होते हैं जो लास्ट में लूसेंट किताब में होती है, मैं उसका सोच रहा हूँ कि सारे ऑडियो को डाल दूँ, ताकि क्योंकि वो डीएसएसबी के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। छठा क्वेश्चन है, पहले अंतर्राष्ट्रीय शांति कांग्रेस लंदन में किस वर्ष आयोजित की गई? तो ये 1843 में आयोजित की गई थी। डॉक्टर जाकिर हुसैन कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे जो 1960 से 70 के दशक में भारत में राष्ट्रपति के रूप में चुने गए थे, ठीक है। उससे पहले वो बिहार में राज्यपाल थे। जैसा कि अभी हाल में आपने देखा होगा कि रामनाथ कोविंद जी भी भारत के चौदहवें राष्ट्रपति बने हैं। इससे पहले वे बिहार में राज्यपाल के पद पे थे। और जाकिर हुसैन साहब के साथ भी यही चीज़ हुई थी कि वो उस समय बिहार के राज्यपाल थे, उसके बाद जो है उन्हें भारत का राष्ट्रपति नियुक्त किया गया था। अगला प्रश्न है, जी पंद्रह एक आर्थिक समूह है, तो आप इसे याद कर लें। जी पंद्रह, जी सिक्स, ये जो विकसित देशों का समूह है या विकासशील देशों का जो भी समूह है, इनका मुख्यालय याद कर लें। इन सब चीज़ों को जो कर लें, यहाँ से वो क्वेश्चन बनाते हैं। फेथोमीटर समुद्र की गहराई को जो है मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आर्थिक माल क्या होता है? ये मांग की तुलना में जो वस्तु सीमित मात्रा में होती है उसको आर्थिक माल कहा जाता है। आगे आते हैं, ये इंग्लिश में इसका क्वेश्चन है, ठीक है। सारे जहां से अच्छा किसने लिखा है? इलेवेंथ में जैसे पूछा है इन्होंने, तो मोहम्मद इकबाल ने लिखा था इस चीज़ को। तो यही सब है इसमें। इंग्लिश वाले क्वेश्चन आप देख लें, मैं हिंदी वाले को रीडिंग दे देता हूँ, कम समय लगेगा, ठीक है। सारे जहां से अच्छा प्रसिद्ध गाने की रचना किसने की? तो मोहम्मद इकबाल ने की। नाव की दौड़, ये आपको सिक्स की एनसीईआरटी में भी है, हमने एनसीईआरटी सीरीज भी शुरू की है, आप उसे भी देखें। आपकी अगर सीटेट दे रहे हैं या डीएसएसबी दे रहे हैं तो हर एग्जाम के लिए वो काम आने वाला है, और काफ़ी डिमांड के बाद ही हमने उसे शुरू किया है। और ये जो है ओणम फेस्टिवल के बारे में पूछा गया है जो केरला में मनाया जाता है, नावों की दौड़ प्रतियोगिता इसमें आयोजित की जाती है। बारह नंबर क्वेश्चन। तेरह नंबर है कालचक्र अनुष्ठान निम्न में से किसके समारोह में संबंधित होता है? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। चौदहवा क्वेश्चन है चिकनकारी काम जो पारंपरिक फुलकारी कला है निम्न में से किस जगह प्रसिद्ध है? तो ये लखनऊ के लिए जो है चिकनकारी काम या कला का जो रूप है ये प्रसिद्ध है। तो आप अदर कलाएं जो हैं उससे संबंधित जैसे लोक नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है, इन सब चीज़ों को भी है जो थोड़ी बहुत चीज़ें हैं उनको जो है आप अच्छे से कर लें, क्योंकि जो DSSB है काफ़ी फैक्चुअल क्वेश्चन पूछते हैं, कॉन्सेप्चुअल कम होता है इसमें। तो आप लूसेंट, एनसीईआरटी इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से कर लें और ओल्ड पेपर जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप सोल्व करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। पंद्रह नंबर, जो शैल समूह भूजल को संचित नहीं करता है उसे कहते हैं, इसको एक विक्लूड। देखिए कैसा इसमें हिंदी ट्रांसलेशन किया गया है। पंद्रह का हम लोग इंग्लिश में देखते हैं। हाँ, एक्विक्लूड्स। जब भी आप अगर ऐसे क्वेश्चन है जिस पे आपको डाउट होते हैं तो आप इंग्लिश और हिंदी दोनों वर्जन देखा करें ताकि जो है आपका काम आसान हो जाएगा। भारत के राजीव, ये एक पुस्तकों की सीरीज है, ये सीमी गरेवाल के द्वारा लिखा गया है। यहाँ पे इन्होंने ट्रांसलेशन अच्छा नहीं किया है, तो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट को मैं यही सजेशन करूँगा। देखिए यहाँ पे लिखा है भारत के राजीव यह धारावाही इन्होंने निर्माण किया, निर्माण और दिग्दर्शित की। देखिए कितना टिपिकल ट्रांसलेशन किया गया है, इसको इंग्लिश वर्जन में पढ़िए क्या लिखा हुआ है। The serial India's Rajiv was produced and directed by. देखिए कितने आसान शब्दों में इंग्लिश में इन्होंने इसे ट्रांसलेट इंग्लिश में लिखा है और ट्रांसलेशन कितना ख़राब कर दिया है। तो इंग्लिश और जैसे ही ऐसा कोई क्वेश्चन है तो आप इंग्लिश टर्म भी पढ़ लें, आपके लिए आसान रहेगा। सत्रह नंबर है समाज के बगैर आदमी या तो पशु है या भगवान, ये अरिस्टोटल का स्टेटमेंट था, उसी को इन्होंने यहाँ पे कोट किया है। ये बेसिक पॉलिटी के क्वेश्चन में आपको पॉलिटी की किताब में मिल जाएगी। ये इलेवेंथ की किताब है, राजनीतिक दर्शन या राजनीतिक सिद्धांत, राजनीतिक सिद्धांत है, उसमें ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी, उस किताब को आप पढ़ लें, अच्छा रहेगा। अठारह है महाभारत का मूल नाम, तो जय संहिता कहा जाता है। ये आपको N C E R T eleventh की जो प्राचीन भारत है उसमें भी मिलेगी और जो सेवेंथ एट्थ की किताब है शायद उसमें भी है, मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन जो इलेवेंथ की किताब है प्राचीन भारत उसमें है, ये मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ। उन्नीस नंबर में आते हैं, रोश हसना किस संप्रदाय का नौ वर्ष है? तो ये यहूदी का है। यहूदियों का सबसे बड़ा देश कौन सा है? इजराइल। इजराइल विश्व के एक बहुत ही शक्तिशाली देश है, तो ठीक है। और उसकी इजराइल की राजधानी कहाँ है? तो जेरूसलम। प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में लड़ी गई थी और बक्सर सत्रह सौ चौंसठ। तो इसके लिए फॉर्मूला है पब, प से प्लासी सत्रह सौ सत्तावन और ब से बक्सर सत्रह सौ चौंसठ, पब। ठीक है, बीस नंबर हो गया। आगे बढ़ते हैं। यहाँ से इन्होंने रीजनिंग शुरू किया, general intelligence and reasoning ability.
इन्होंने ये सीरीज़ पे जो क्वेश्चन आते हैं, सीरीज़ से इन्होंने ये एसएससी के स्टैंडर्ड की है लगभग, एसएससी जो ट्वेल्थ लेवल की या ग्रेजुएशन लेवल की होती है उसके लेवल का इन्होंने क्वेश्चन बनाया है। तो वहाँ से आप प्रैक्टिस कर लें, या अरिहंत का मैंने किताब सजेस्ट किया है आपको रीजनिंग की, उसे देख लें। तो इसमें नेक्स्ट डिजिट इन्होंने पूछा है, ऐसे इन्होंने दो क्वेश्चन पूछा है। और बिजली में जो है कौन सा भाग होगा, ये शब्द पहचानिए, ये सब बेसिक जो है शब्दों वाली जो रीजनिंग होती है उसके अंतर्गत जो है सब क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और यहाँ पे स्टेटमेंट पढ़कर उसे सही और गलत बताना है। सत्ताईस तक यही सब चीज़ें हैं। अट्ठाईस में भी इन्होंने शब्द से जो सीरीज उपलब्ध होता है कि दो तीन का अंतर है, एक का अंतर है, कितने का अंतर है, उसके आधार पे जो है इन्होंने भी यहाँ पे पूछा। इसके पहले वाले पेज में क्या था कि उन्होंने अंकों से जो अगला सीरियल सीरीज होगा, अगला सीरीज में कौन सा आएगा वो पूछा था। तो इससे अच्छा खासा क्वेश्चन है, लगभग पाँच छः दोनों मिलाकर अगर हम देखें तो पाँच छः क्वेश्चन इस चीज़ से इन्होंने पूछा है। उसके बाद जो है तीस के बाद इकतीस से इन्होंने प्रत्येक प्रश्न में एक हालत दिखाई गई है और उस विशिष्ट परिस्थिति में आपको निर्णय लेना गया कि दिए गई सूचना के आधार पर आप क्या चयन करेंगे, कौन सा ऑप्शन चुनेंगे। कि ये जो है डिसीजन टाइप का है कि अगर आप स्कूल में अगर ऐसी स्थिति बनती है या कहीं भी कोई सामान्य बातें जो आपका आपके लिए एप्लीकेबल चीज़ें हैं वो इन्होंने इसमें पूछा है। बत्तीस में भी कुछ ऐसा ही क्वेश्चन है। तैंतीस से जो है इन्होंने डिस्क्रिप्टिव, देखिए कितनी लेंदी क्वेश्चन है, दो सौ क्वेश्चन करने में हालत ख़राब हो जाएगा। यहाँ देखिए ये ठीक है, नकली भाषा रूपांतरित कुछ शब्दों को इस प्रकार से की गई है। काफ़ी लंबे क्वेश्चंस दिए गए हैं रीजनिंग में, इतने लंबे लंबे क्वेश्चन इन्होंने दिए हैं। सैंतीस उनचालीस में देखिए इन्होंने स्टेटमेंट और आर्गूमेंट, ये काफ़ी अच्छे स्टैंडर्ड का क्वेश्चन इन्होंने यहाँ पे पूछा है। अड़तीस चालीस, ठीक है, सबका जो राइट आंसर है उसमें टिक किया हुआ है, इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप देख लेंगे तो भी जो है आप इसको सोल्व कीजिए। और काफ़ी अच्छे स्टैंडर्ड की रीजनिंग है कुल मिलाकर अगर देखी जाए तो चालीस में लगभग दस तो आठ दस तो इन्होंने काफ़ी इजी दी थी, दस टोटल बीस क्वेश्चन है, दस को इन्होंने काफ़ी टिपिकल बनाया है जो कि टाइम टेकन है। यहाँ से शुरू होता है अर्थमेटिक और न्यूमेरिकल एबिलिटी अर्थात मैथमेटिक्स। इन्होंने मैथमेटिक्स में जो है वर्क एंड डिस्टेंस इन सब चीज़ों को पूछा है और वर्क एंड टाइम को भी इन्होंने प्रीफर्ड किया है, ब्याज से भी पूछा है, इंटरेस्ट, इन सब चीज़ों को इन्होंने रखा है।
तो जनरली उस वीडियो में भी मैंने सजेस्ट किया है आपको टीजीटी के लिए या पीजीटी के लिए क्या क्या टॉपिक करना चाहिए मैथमेटिक्स में। परसेंटेज है, रेशियो है, वर्क एंड डिस्टेंस है, वर्क एंड टाइम है, इंटरेस्ट है, सिंपल है, कंपाउंड इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट, इन सब चीज़ों को करने के लिए मैंने उसमें भी सजेस्ट किया है। और ट्रेन की गति से भी क्वेश्चन जो है आपको करना पड़ेगा। और ये एज निकालने वाला है 46। यहाँ पे इन्होंने रेशियो को रखा है, रेशियो और एवरेज, मतलब जनरली पाँच छः टॉपिक है जो अगर आप कर लेते हैं तो आप जो है बड़े आराम से क्वेश्चंस को सोल्व करने की स्थिति में आ जाएंगे, जो उस वीडियो में भी हमने सजेस्ट किया है, आप उसे देखें और एक लिस्ट जो है तैयार करें कि कौन-कौन सा टॉपिक हमें करना है या करना चाहिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा हम क्वेश्चन टैकल कर सकें। एच सी एफ भी पूछा है इन्होंने, और डिस्टेंस जो ये स्पीड से है 52 स्पीड से क्वेश्चन पूछा है इन्होंने। फिर यहाँ पे 53 में देखिए ब्याज से क्वेश्चन पूछा है, इंटरेस्ट से, और सालाना ब्याज पूछा है इन्होंने। 50 में इन्होंने न्यूनतम संपूर्ण वर्ग पूछा है, विभाजित होने वाला। ये समय लेने वाले क्वेश्चंस हैं, जितने ज़्यादा से ज़्यादा आपका समय बर्बाद कर सके, इसीलिए ये सब जो है क्वेश्चन इतने लेंदी बनाए जाते हैं ताकि आप इनमें उलझे। तो जनरली ऐसा होता है कि अगर ऐसे क्वेश्चन आते हैं जो आपको जल्दी से आंसर नहीं आ रहा है तो उन्हें छोड़ देना चाहिए और दूसरे क्वेश्चन पे फोकस्ड करना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैथ के क्वेश्चन पे आपको 5 नंबर मिल जाएंगे क्वेश्चन के, सबके लिए मार्क्स बराबर ही होता है। तो ये सब क्वेश्चंस इसमें दिया गया है। प्राइस निकालने वाला है, साठ तक जो है मैथमेटिक्स है। यहाँ पे जो है गुणनफल निकालना है, सालाना ब्याज निकालना है, लंबाई चौड़ाई आयत की निकालनी है, प्लस माइनस है 56 में। ओके, गुणनफल, कुर्सियों का प्राइस, ये सब निकालना है। हम्म, समय, टाइम एंड डिस्टेंस और ये सब जो टंकी, टैंकर और पाइप से संबंधित है, ये सब क्वेश्चन इन्होंने बहुत ज़्यादा पूछा है। अब आते हैं हिंदी, काफ़ी आसान हिंदी है। हिंदी में आप स्कोर बहुत ज़्यादा कर सकते हैं। यहीं पे आपको स्कोर जो है खींचना होगा, यहाँ पे आप 20 में 17-18 कर सकते हैं। बहुत आसान क्वेश्चंस पूछे गए हैं। शब्दार्थ, पर्यायवाची, यहीं सब पूछा गया। विशेषण, एक इन्होंने कंप्रिहेंशन भी दिया है, गद्यांश 77 नंबर से। उसके पहले जो अशुद्ध शब्द को पहचानना है, 2-3 क्वेश्चन उससे भी हैं, ठीक है।
उसके बाद जो है इंग्लिश, इंग्लिश में इन्होंने ये जो है एरर निकालना है। उसके अलावा जो है इन्होंने I read the advertisement that said, ठीक है, ये क्रम में सजाना है इसे। ये सी डी एस में जनरली ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एस एस सी में भी ऐसे क्वेश्चन आते रहे हैं। तो ये इंग्लिश है आपका। इसके अलावा इंग्लिश में आर्टिकल भी पूछा है इन्होंने, आर्टिकल्स का एग्जाम्पल कौन सा है, ओके। और एक तरह से ये प्रीपोजिशन भी इन्होंने रखा है, नब्बे नंबर देखिए। They have built a perfect dam across the river, okay. Noun का भी हिस्सा रखा है, लेकिन इन्होंने प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स को ज़्यादा पूछा है, अप्लीकेबल बेस पूछा है, सीधे सीधे क्वेश्चन इन्होंने नहीं दिया है। यहाँ पे पैसेज दिया हुआ है, पैसेज देखिए कितना ज़्यादा लेंदी दिया है इन्होंने, 93 का काफ़ी लेंदी पैसेज है, लंबा पैसेज है। और इससे रिलेटेड कितने क्वेश्चन हैं, नाइन्टी थ्री है, नाइन्टी फोर है। हम्म, ये जो है यहाँ पे स्पष्ट नहीं किया गया है, ये पढ़ने के बाद ही पैसेज पता चलेगा, पर ये रख के चले कि चार पांच क्वेश्चन तो होगा ही होगा पैसेज से। और ये जो है ब्रेन बैंक, ये सब क्वेश्चन ये अलग है, तीन या चार है। उसके अलावा जो है the performance of Indian Indians when they go to study in the west, okay, ये टोटल सौ क्वेश्चन हो गए। आप इसको जो है अच्छे से कर लें, इतने क्वेश्चंस सौ में आपको जो है जो सेक्शन देखिए, इसके लिए सबसे अच्छी रणनीति है कि जो सेक्शन आपका बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वहाँ पे आप अपने मार्क्स को मैक्सिमाइज़ करें, जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप गेन कर सकते हैं। और जो सेक्शन आपका वीक है उसको एवरेज करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा बनाने की कोशिश कर सकते हैं तो करें, अगर नहीं कर सकते, मान लीजिए कि जैसे मैथमेटिक्स आपका काफ़ी ज़्यादा वीक है, तो आप ऐसा है नहीं कि आप जीवन भर उस चीज़ को नहीं सुधार सके, तो अगले एक दो महीने में आप बहुत ज़्यादा उसमें कुछ कर सकते हैं। उसमें आप ऐसा कर सकते हैं कि जो हिट टॉपिक्स हैं बीस में से मान के चलिए कि जैसे बारह पंद्रह क्वेश्चन जिससे आ रहे हैं, जो आपको समझ भी आता है थोड़ी बहुत या क्लासेस लेने के बाद समझ आ जाएगी, तो उन्हीं टॉपिक को, टॉपिक्स को पढ़ें। जो नहीं आता है उसे आप नहीं पढ़ें, क्योंकि बहुत ज़्यादा उसमें समय बर्बाद करने से कुछ नहीं है। आप उसमें एवरेज करें। मैथमेटिक्स में मान लीजिए कि आप बारह से पंद्रह भी, बारह भी, तेरह भी कर लेते हैं बीस में से, तो काफ़ी है। रीजनिंग में आप स्कोर गेन करें, खींचें उसे। और हिंदी में अगर हिंदी अगर आपकी अच्छी है, हिंदी में खींचे, इंग्लिश ज़्यादा अच्छी है तो उसमें आप सत्रह अठारह का टारगेट रखें।
तो ये सबसे अच्छी रणनीति होती है कि जो आपका स्ट्रॉन्ग सेक्शन है वहाँ पे आप अपने मार्क्स को मैक्सिमाइज़ करें और जो कमज़ोर सेक्शन है उसमें एवरेज करें, छोड़े नहीं। ऐसा नहीं कि बिल्कुल आप छोड़ दें उसे, उसे आप एवरेज पे लाएं, जैसे कि सिक्सटी परसेंट तक। जैसे आप मान लीजिए कि इंग्लिश है, अगर मान लीजिए आपका इंग्लिश वीक है तो उसे आप दस बारह तक लेकर आए। ऐसा नहीं कि आप उस पर जो है अपना पूरा टाइम दे दें और जो आपका स्ट्रॉन्ग सेक्शन है उसे आप छोड़ दें। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखें, ये बहुत बेसिक चीज़ें हैं और एक, एक अच्छी रणनीति का होना जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, अगले वीडियो में हम इसके जो एसएसटी के सोशल साइंस के क्वेश्चन है सौ, वो मैं लेकर आऊँगा। अभी तक इतना ही रहने देते हैं, अभी सौ क्वेश्चन काफ़ी है, बहुत टाइम ले लिया है वैसे भी है। तो आप इन्हें अच्छे से देख लें, क्वेश्चन पेपर को समझें और जो है इन्हें सोल्व करने की कोशिश करें। और अगर मार्केट से हो तो पॉसिबल तो आप क्वेश्चन पेपर ओरिजिनल अगर मिल जाए तो आप ले लें, क्योंकि डुप्लीकेट भी बहुत सारे पब्लिकेशन जो हैं छाप कर जो है उपलब्ध करा देते हैं। उन्हें क्वेश्चन अगर नहीं मिलता है तो वो पुराने किसी एग्जाम्स के पेपर उठाकर उसे प्रिंट कर देते हैं। बहुत से ऐसे पब्लिकेशन का मैंने देखा है। तो इसलिए जो है मैंने सोचा था कि ये वीडियो के द्वारा आपको मैं ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर दिखा दूँ। ठीक है मित्रों, नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much for watching my videos.